Welcome everyone. आज के इस सेशन में हम करने वाले हैं Python ऑपरेटर पार्ट टू और आज का जो एजेंडा है वो रहेगा आ, मैं आपको बताना चाहूँगा थोड़ा सा boolean data type के बारे में। आ, मैंने इसको बताया था जब हम बेसिक डाटा टाइप्स पढ़ रहे थे। और आज हम बात करेंगे Logical और Relational Operators के बारे में और हम देखेंगे कैसे boolean data type जो है वो आपका यूज़ किया जाता है इन दोनों Operators के साथ। तो boolean data type आपके पास एक ऐसा डाटा टाइप है जो सिर्फ और सिर्फ दो वैल्यूज़ कंटेन कर सकता है और ये दोनों वैल्यूज़ जो हैं ये प्री डिफाइंड वैल्यूज़ हैं, ट्रू और फॉल्स। अगर आप कोई डाटा बुलियन बनाते हो तो उनमें ये दो वैल्यूज़ हो सकती है। और boolean data कहाँ पे यूज़ किया जाता है? हम यूज़ करते हैं उसको Logical और Relational Operators के साथ। जितने भी आपके पास एक्सप्रेशंस हैं जिसमें Relational Operators रहते हैं वो हमेशा आपको ट्रू या फिर फॉल्स वैल्यू जो है रिटर्न करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं रिलेशनल ऑपरेटर से। तो Relational Operators को हम यूज़ करते हैं जनरली नंबर्स के साथ और हम इसको यूज़ कर सकते हैं उनकी न्यूमेरिक वैल्यूज़ को कंपेयर करने के लिए। ये ऑपरेटर जो है ये आपको रिटर्न करता है या तो ट्रू या फॉल्स, डिपेंडिंग अपॉन कि आपने कौन सा ऑपरेटर यूज़ किया है। तो कौन कौन से ऑपरेटर आपके पास है? आपके पास ऑपरेटर है ग्रेटर देन, जिसका सिंबल ये है ग्रेटर देन का, लेस देन ये उसका सिंबल है, इक्वल टू, नोटिस दो बार इक्वल टू लिखा हुआ है, लेस देन इक्वल टू, तो पहले लेस देन और फिर equal to, greater than equal to, greater than और फिर इक्वल टू, इकट्ठे इकट्ठे लिखना है। और लास्ट में आपके पास है नॉट इक्वल टू। तो नॉट इक्वल टू का जो साइन है वो है पहले एक्सक्लेमेशन मार्क है और फिर इक्वल टू का साइन है, तो नॉट इक्वल टू। तो ये आपके पास Relational Operators हैं। तो Relational Operators को हम कैसे यूज़ करते हैं? ये हमेशा आपको रिटर्न करेंगे ट्रू या फॉल्स वैल्यूज़। तो जैसे मान लो मैं लिखता हूँ two is less than ten, तो आप कहोगे जी ट्रू, तो ट्रू वैल्यू आपको रिटर्न होगी। Ten is less than ten false, क्योंकि टेन जो है टेन से छोटा नहीं होता, टेन जो है टेन के बराबर होता है, false. Ten is equal to ten, true. Ten is not equal to ten, false. Ten is greater than one, true. Ten is less than equal to ten, true, क्योंकि इक्वल है तो ट्रू हो जाएगा, लेस नहीं है बट इक्वल तो है। Ten is greater than equal to ten, true, क्योंकि ग्रेटर नहीं है बट इक्वल तो है। तो इस तरीके से आप देखते हो ये, ये जो ऑपरेटर है आपके पास ये आपको रिटर्न करते हैं ट्रू और फॉल्स वैल्यू। तो एक तरह से आप इसको एक क्वेश्चन की तरह भी सोच सकते हो एक्सप्रेशन को कि क्या टू जो है टेन से छोटा है, तो आंसर हाँ है, तो ट्रू आपके पास आंसर आ जाता है। यही काम आप वेरिएबल के साथ भी कर सकते हो। मान लो आपके पास एक वेरिएबल है एक्स जिसकी वैल्यू है टेन, वाई जिसकी वैल्यू है हंड्रेड, तो आप ये एक्स और वाई पे भी ये ऑपरेटर लगा सकते हो। तो again x is greater than y, no, तो false. X is less than y, yes, तो true. X is equal to y, no, दस सौ के बराबर नहीं होता, तो false. X is not equal to y, true.
तो आप देखोगे यही Operators जो हैं आपके वेरिएबल के साथ भी आप यूज़ करते हो। वैसे आप यूज़ ही वेरिएबल के साथ करोगे इन सबको। सेकंड जो आपके पास कैटेगरी है ये है Logical Operators की, और Logical Operators जो है Python के वो आपको प्रोवाइड करते हैं कि आप लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर सके। अगर आपने प्लस टू लेवल पे कभी लॉजिक गेट्स पढ़े होंगे तो आप इनको अच्छी तरह पहचानते हो। अगर आपने नहीं पढ़े तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे पास तीन बेसिक गेट्स हैं। पहले गेट को हम कहते हैं एंड, और उसका सिंबल है इस तरीके से, इंग्लिश में लिखना आपने स्मॉल लेटर्स में एंड, और इसका सिंबल है आपके पास और, नॉट और इसका सिंबल है नॉट। तो याद रखना है आपने Python में अगर आपने ये Operators यूज़ करने हैं तो ये स्पेशल सिंबल्स हैं, स्मॉल लेटर्स में आपने लिखने हैं। आ, तो आप इनसे क्या कर सकते हो, वेल Logical एंड जो है ये बहुत ही खास ऑपरेटर होता है। तो Logical एंड क्या करता है, ये दो वैल्यूज़ पे काम करता है और ये तभी ट्रू रिटर्न करता है अगर दोनों के दोनों वैल्यूज़ जो हैं ट्रू होती है। तो आपको दो वैल्यूज़ चाहिए, पहले तो दो वैल्यूज़ चाहिए। Logical वैल्यूज़ के लिए हमेशा ट्रू और फॉल्स वाली वैल्यू चलती है, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि अगर दोनों के दोनों फॉल्स हैं तो आपका रिजल्ट फॉल्स हो रहता है अगर आप एंड यूज़ करते हो। अगर दोनों में से एक आपका फॉल्स है तो भी आपका रिजल्ट जो है फॉल्स रहता है। आपका रिजल्ट ट्रू तभी आएगा जब दोनों के दोनों ट्रू होंगे। तो ये आपके पास बन जाता है एंड ऑपरेटर। तो एंड ऑपरेटर कब ट्रू रिटर्न करता है, जब दोनों के दोनों वैल्यू जो है ट्रू होती है। Logical और, Logical और में दो वैल्यूज़ चाहिए आपको, और दोनों में से अगर कोई सा भी ट्रू है तो ओवरऑल वैल्यू ट्रू हो जाती है। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर दोनों वैल्यू फॉल्स है तो रिटर्न रिजल्ट फॉल्स है, लेकिन अगर दोनों में से कोई सी भी वैल्यू जो है वो आपकी ट्रू है, जैसे यहाँ पे है आप देख सकते हो, तो आपका जो ओवरऑल रिजल्ट है वो आपका ट्रू है। तो इसका मतलब ये हुआ कि Logical और में दोनों में से किसी एक वैल्यू को ट्रू होना जो है तभी आपका रिजल्ट जो है ट्रू आता है। थर्ड आपके पास है Logical नॉट, और Logical नॉट जो है इसको सिर्फ एक Logical वैल्यू की ज़रूरत होती है और ये हमेशा उसी वैल्यू का रिवर्स आपको आउटपुट देता है। तो अगर मैं लिखता हूँ नॉट और कोई वैल्यू ट्रू है तो आपके पास आंसर आएगा फॉल्स, और अगर आप नॉट करते हो फॉल्स का तो आपके पास आएगा ट्रू। तो ये सिर्फ एक ही वैल्यू पे काम करती है। तो इस तरीके से ये आपके पास Relational Operators हो जाते हैं और Logical Operators आते हैं। अब एक आपको मैं प्रैक्टिकल डेमो देता हूँ यूजिंग Python's कमांड प्रॉम्प्ट। तो मैं आपके Python स्टार्ट करता हूँ। मेरे सिस्टम पे Python 3 है तो मैं Python 3 स्टार्ट करता हूँ। अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इस कंसोल में ये जो आपके पास रेपल है, इस रेपल में मैं Python का कोड जो है टेस्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे मैं लिखता हूँ ट्रू।
एंड ट्रू, तो आप देखोगे रिजल्ट जो है आपके पास ट्रू आता है। अगर मैं लिखता हूँ ट्रू और ट्रू तो रिजल्ट ट्रू आता है आपके पास। तो चलो लेट अस ट्राई। तो अगर मैं लिखता हूँ फॉल्स एंड ट्रू तो आपके पास फॉल्स आता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि एंड ऑपरेटर किस तरीके से वर्क करता है, एंड ऑपरेटर वर्क करता है अगर दोनों के दोनों वैल्यू जो है वो आपकी ट्रू होगी। आपने याद रखना है Python में जो ट्रू है value that starts with capital T, false जो है वो शुरू होती है कैपिटल एफ से। तो बाकी आप कंपैरिजन कर सकते हो। जैसे मैं लिखता हूँ x is equal to ten, y is equal to hundred. अब मैं इनके ऊपर relational operator चला के बताता हूँ। X ग्रेटर देन y तो आप देखोगे false, x less than y तो true, x equal to y false, x not equal to y true. तो आप देख सकते हैं ये relational operators हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। uh, आप चाहो तो इन relational operators को कंबाइंड कर सकते हो यूजिंग ब्रैकेट्स, और उन एक्सप्रेशंस पे आप लॉजिकल ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूँ x less than y and x not equal to y, अब ये जो एक्सप्रेशन है ये कैसे इवेलुएट होता है? सबसे पहले ये जो लेफ्ट साइड वाला पोर्शन है ये x लेस देन y ये इवेलुएट होगा। तो आप देख के बता सकते हो कि x लेस देन y जो है ट्रू है, तो इस एंड के लेफ्ट साइड ट्रू हो जाएगा, और राइट साइड में जो एक्सप्रेशन है x not equal to y तो वो भी ट्रू है, तो इस एंड के राइट साइड भी ट्रू हो जाएगा। तो जैसे मैं एंटर प्रेस करूँगा तो ओवरऑल रिजल्ट जो है ये आपका ट्रू आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एंड का जो लेफ्ट ऑपरेंट है ये भी ट्रू है और राइट ऑपरेंट ये भी ट्रू है, और एंड तभी ट्रू रिटर्न करता है जब दोनों की दोनों वैल्यू जो है वो ट्रू रहती है। अ, अगर मैं मान लो इस तरीके से लिखता x greater than y and x not equal to y, तो अब इस केस में आपके पास क्या आएगा, result will be false. False इसलिए आएगा आ, क्योंकि ये जो टर्म है आपके पास x ग्रेटर देन y ये फॉल्स है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि एंड ऑपरेटर तभी आपको ट्रू रिटर्न करता है जब दोनों की दोनों वैल्यू जो है ट्रू होती है। दोनों में से एक वैल्यू भी आपकी फॉल्स हो गई तो वो फॉल्स है। तो इस तरीके से आप बड़े ही कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन डिज़ाइन कर सकते हो जहाँ पे आप relational operators की जो बुलियन वैल्यूज़ हैं उनको आप आपस में कंपेयर भी कर सकते हो। एक और एग्जांपल देता हूँ मैं, मैं आपको। जैसे मैं लिखता हूँ एक्स ग्रेटर देन टेन और y less than 90। तो ये एक्सप्रेशन भी आपके पास है, आप देख सकते हैं। आ, तो मैं अब यहीं से चेक करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि मैंने x को वैल्यू दी थी 10, y को वैल्यू दी थी 100, तो ज़रा कंपेयर करते हैं कि क्या रिजल्ट बनने वाला है। आ, क्या x जो है 10 से बड़ा है? आ, तो आप देख सकते हो x 10 से बड़ा नहीं है, 10 के बराबर है, तो ये आपके पास फॉल्स हो जाएगा। और y, क्या y जो है 90 से छोटा है? Y 90 से छोटा नहीं क्योंकि y 100 है, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। तो ये दोनों एक्सप्रेशन जो है फॉल्स हैं और बीच में और ऑपरेटर लगा है, तो ओवरऑल रिजल्ट जो है आपके पास वो आ जाएगा फॉल्स। अगर ले, लेकिन अगर मैं इसमें चेंज करता हूँ कुछ भी वैल्यू, फॉर एग्जांपल इस तरीके से बना देता हूँ एक्सप्रेशन अब, तो अब आपके पास एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा? अब आपके पास एक्सप्रेशन है, लेफ्ट साइड वाला एक्सप्रेशन जो है आपका वो फॉल्स है, लेकिन राइट साइड वाला एक्सप्रेशन जो है वो ट्रू है, क्योंकि y की वैल्यू जो है 90 से बड़ी है। तो जब आप इसको इवेल्युएट करोगे तो आपके पास रिजल्ट जो है वो ट्रू आएगा। तो इस तरीके से आप क्या करते हैं, आप जो आपके पास एक्सप्रेशन है उनको यूज़ करते हैं वैल्यूज़ को कंपेयर करने के लिए, और ये बड़े ही इंपॉर्टेंट बन जाते हैं आपके पास Relational Operators जब आप इनको लूपिंग स्टेटमेंट में यूज़ करते हैं या फिर डिसीजन स्टेटमेंट में आप इसको यूज़ करते हैं। तो आई होप कि आपको कुछ ना कुछ इस लेक्चर से पता लगा होगा। मैं चाहूँगा कि आप ये ज़रा ट्राई करें एक्सप्रेशंस को, कि Relational Operators को हम कैसे यूज़ करते हैं और Logical Operators आपके कैसे यूज़ होते हैं और उनको आप आपस में कंबाइंड कैसे कर सकते हो बड़े एक्सप्रेशंस को बनाने के लिए। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो काइंडली इसी वीडियो के कमेंट में आपने उसको मेंशन करना है। मैं कोशिश करूँगा कि आपका जो रिप्लाई है वो एज सुन एज आपको प्रोवाइड कर सकूँ। Thank you.